वाह, लाजवाब धनिया है दोस्तों, आप देख सकते हैं इस प्लास्टिक की टब में इनकी ग्रोथ तो काफ़ी लाजवाब हुई है दोस्तों। आप भी धनिया को घर पर बहुत ही सेपरेट तरीके से इस तरह से उगा सकते हैं और यकीन मानिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इनकी ग्रोथ आई है दोस्तों। अगर आप इस वीडियो को देखेंगे, एक बहुत ही सिंपल तरीका, एक बहुत ही आसान मेथड हमने आपके साथ शेयर करना है। अगर आप इस वीडियो पे बने रहेंगे तो आप भी घर पर बिल्कुल फ्रेश ऑर्गेनिक रूप से बिना केमिकल, बिना कोई भी और रासायनिक जो खाद होती है उसका इस्तेमाल किए आप धनिया को कुछ इस तरह से उगा सकते हैं। धनिया तो दोस्तों अगर इस तरह से ऑर्गेनिक रूप से उगाते हैं तो इनकी खुशबू, इनकी फ्रेगरेंसेस बहुत ही लाजवाब होती है। बने रहें आप इस वीडियो पे। आज मैं आपको एक बहुत ही सेपरेट तरीका, एक आसान तरीका बताने वाला हूँ जो कि घर पर गमले में धनिया को इस तरह से उगा सकते हैं और किसी भी मौसम में आप इसे उगा सकते हैं। कुछ इस तरह से रिजल्ट आपको भी मिलेगी दोस्तों। तो बने रहे। चलिए हम अभी स्टार्ट करने वाले हैं धनिया को, क्योंकि धनिया की ज़रूरत हमारे किचन में काफ़ी अधिक होती है, कई तरह से हम इसे खाते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, वेलकम करता हूं एक बार फिर से आप सबों का मेरे इस ऑर्गेनिक green garden चैनल पर, और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूं कि आप भी बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। आज दोस्तों हम धनिया उगाने वाले हैं और इस तरह की पाँच इंच की जो टब होती है, जो गमले होती है, इस तरह से हमें लेनी है। जितनी चौड़ाई, जितनी स्पेस होगी उतने अच्छे होंगे आपके लिए। और ये है हमारे पास धनिया की सीड्स, कोरिएंडर सीड्स दोस्तों, जो कि हमें लोकल मार्केट से हमें मिल जाती है, गार्डनिंग शॉप से या बीज भंडार के शॉप से हमें इस तरह से धनिया मिल जाती है। ये सिर्फ पाँच रुपए की है। पाँच रुपए में हमें काफ़ी सारे धनिया, फाइव रुपीज़ में हमें काफ़ी सारे धनिया की जो बीज है वो मार्केट से हमें मिल जाते हैं। तो इस तरह से आप धनिया को ले सकते हैं। लगाने से पहले दोस्तों इसे इस तरह से हल्के से क्रश करेंगे तो ये दो भाग में बढ़ जाते हैं। इस तरह से दो भाग में बीज को अगर आप बट करके अधिक ज़ोर से हमें प्रेस नहीं करनी है दोस्तों, बिल्कुल हल्के हाथों से आप प्रेस करेंगे इस तरह से तो धनिया दो हिस्से में बढ़ जाते हैं। और इस तरह से आप दो हिस्से में जब बढ़ जाती है, इस धनिया को आप पानी में डीप करके अगर आप इसे मिट्टी में लगाते हैं तो बहुत ही जल्दी इसकी जो स्प्रिंग का जो इनकी जर्मे जर्मिनेशन है दोस्तों वो बहुत जल्दी हो जाती है। मैक्सिमम तीन से चार दिनों के अंदर में मिल जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं, इस धनिया को हमने पानी में डिप करके लगभग 12 घंटे के लिए छोड़ दिया था दोस्तों। और अब ये देख सकते हैं 12 घंटे के बाद इसके बीज को हम मिट्टी में इसके सरफेस पे हम फैला लेंगे। इससे पहले दोस्तों आप इस गमले में छोटे-छोटे दो तीन होल ज़रूर बना लें, क्योंकि ओवर वाटरिंग का खतरा बनती है, इससे वो निकल आती है।
अब दोस्तों हमें मिट्टी किस तरह से लेनी है? साधारण मिट्टी जो खेत की होती है, जो हमारे बाड़ी की होती है, जो नर्सरी की होती है, ये देख सकते हैं। इसे किसी छन्नी के मदद से आप छान लें। छानने के बाद मिट्टी हमारी बिल्कुल बारीक हो जाती है दोस्तों। इस तरह से छन्नी से अगर आप छान लेंगे, ये देख सकते हैं, तो इस तरह से बारीक हो जाती है। बारीक मिट्टी में पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। हल्की मिट्टी होने के वजह से पौधे के रूट डेवलपमेंट जो है, जो रूट निकलने की क्षमता वो बढ़ जाती है। इस तरह से ले सकते हैं। और ये है दोस्तों हमारे पास गोबर की खाद। गोबर खाद जो हम इस्तेमाल करते हैं वो पूरी तरह से पुरानी होनी चाहिए दोस्तों। मैक्सिमम एक साल पुरानी होनी चाहिए, ये पूरी तरह से डिकम्पोज होनी चाहिए। इस तरह से आप ये देख सकते हैं पूरी मिट्टी की शक्ल के रूप के ले लेती है। तो इस तरह की गोबर खाद हमें लेनी चाहिए। ये पौधे के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होती है। अगर अच्छे से डिकम्पोज नहीं होती है तो दोस्तों कई बार हमारे पौधे की रूट बर्न होती है, रूट जलने लगती है, इसलिए ध्यान रखें। अब इसमें हम मिक्सअप कर लेंगे। इसमें हमने दिया है मिट्टी, यह है चूना दोस्तों, चूना हल्के से देना हमें, थोड़ी सी हल्दी हम ले लें। चूना जो है दोस्तों आप एक चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे दोस्तों एक साल में मात्र एक बार हमें इस्तेमाल करनी चाहिए। मिट्टी की पीएच लेवल को ये अच्छी रखती है, प्रॉपर बना के रखती है और कैल्शियम की भी कुछ सोर्स पूरा करती है। तो ये देख सकते हैं इसकी गहराई मैक्सिमम पाँच इंच की है। इस तरह की पाँच इंच गमले की साइज़ होनी ही चाहिए। और ये देख सकते हैं छोटे-छोटे हमने होल बनाया हुआ है। इस तरह से छोटे-छोटे होल बना ले ताकि ओवर वाटरिंग जो होती है वो इन ड्रेज ड्रेनेज होल के मदद से पानी एक्स्ट्रा ड्रेन होती है। और इसके ऊपर से इस तरह से जो खपड़ी होती है, जो ठिकरी होती है, आप इस तरह से बंद कर सकते हैं ताकि मिट्टी का बहाव ना हो और जो पानी होती है वो निकल आती है। तो हमने दोस्तों आपने देखा आ, इसमें हमने साठ परसेंट हमने मिट्टी ली है, चालीस परसेंट गोबर की खाद ली है। बस ये आ, दो तरह का हमने ली है और इसमें थोड़ी सी हमने चूना और हल्दी का इस्तेमाल करा है। और अच्छे से मिट्टी को अब हम मिक्सअप करके गमले में हमने फिल करा है। और अब ये जो बीज थी जो हमने पानी में डिप करके रखा था दोस्तों दो दिनों के लिए, अब ये ऊपर की सरफेस एरिया पे फैला देंगे अच्छे से। फैलाने के बाद आप ऊपर से हम एक पतली लेयर मिट्टी का कवर कर देंगे ताकि मिट्टी से ये हल्की दब जाए। इससे पंछियों से भी बचती है और इनकी जर्मिनेशन जल्दी हो जाती है, क्योंकि अगर ऊपर पे रहेंगे तो ऐसे भी बहुत सारे पंछी है जो छत पर आती है और उनके बीज को चुग ले जाएगी। इसलिए ऊपर से हम हल्के मिट्टी से कवर कर देते हैं। कवर करने के बाद हमें तुरंत वाटरिंग कर देनी चाहिए ताकि मिट्टी में इसका पकड़ जो है वो बन जाए। ये देख सकते हैं इस तरह से सरफेस में हम फैला देंगे।
फैलाने के बाद इस तरह से हल्के मिट्टी से, बारीक मिट्टी से हम कवर कर देंगे। कवर करने के बाद स्प्रे बोतल की मदद से, स्प्रे की मदद से हम इसमें सावरिंग कर देंगे इस तरह से। सावरिंग करने के बाद दोस्तों इसे हमें फुल डे के धूप में हमें इसे रखनी है। ऐसे जगह जहाँ धूप आती हो अच्छे से, मैक्सिमम तीन से चार घंटे के लिए धूप आती हो, वैसे जगह पे आप आपको रखनी है। और इस तरह से हम कवर कर देंगे दोस्तों प्लास्टिक से। कवर करने के बाद हम वेट करेंगे, देखते इसकी जर्मिनेशन कब तक होती है। तो हम अभी वेट करेंगे। इससे दोस्तों बीज की जर, जो जर्मिनेशन है वो बहुत ही जल्दी होती है। तो कवर कर देंगे और वेट करते हैं। आफ्टर फोर डे, चार दिन की बाद की रिजल्ट है दोस्तों। और चलिए अभी हम इसकी कवर को हटाते हैं। हम देख सकते हैं इनमें हीट पैदा हो चुकी है। इस तरह से कवर करने से किसी भी तरह की बीज की जर्मिनेशन जल्दी होती है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। मोस्टली जितने बीज थे वो अब इनकी जर्मिनेट हो चुके हैं। स्प्राउटिंग आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी अभी होने लगी है। यहाँ से आप देख सकते हैं चारों तरफ अभी एक दिन के बाद और भी बीज इनके जो पौधे हैं वो निकल आएंगे। आफ्टर नाइन डे, नौ दिन के बाद की रिजल्ट है दोस्तों। और अब इनके कवर को हम हटाएंगे और आप देख सकते हैं इनकी जो ग्रोथ है, जो ग्रोथ है आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी हुई है दोस्तों। तो इस तरह से धनिया को आप लगाएं, बीज को पानी में भिगो करके आप इस तरह से मिट्टी तैयार करके लगा सकते हैं। वैसे इसे खाद की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। ये तीस दिनों के अंदर ये हमारी तैयार हो जाती है दोस्तों। और आप इसे इस तरह से डे बाय डे आप इसका हार्वेस्टिंग करके आप अपने किचन में इस्तेमाल करें। तो थोड़ी आप बने रहें इस वीडियो पे। अभी हम इसकी आगे की रिज़ल्ट और भी दिखाने वाले हैं। आप इस वीडियो को किस शहर से देख रहे हैं दोस्तों, आप ज़रूर लिखें ताकि हम देख सकें कि हमारी वीडियो कहाँ तक जाती है। तो आप अपने कमेंट सेक्शन में अपने शहर का नाम ज़रूर लिखें ताकि मैं समझ सकूं कि हमारे फ्रेंड्स, हमारे फॉलोअर्स कहाँ तक इस वीडियो को देखते हैं। तो ये रिज़ल्ट है दोस्तों। आगे की देखने के लिए थोड़ी सी हम वेट करते हैं, मिलते हैं कुछ दिन। आफ्टर सोलह दिन, सिक्सटीन दिन के बाद है दोस्तों, सोलह दिन के बाद की रिज़ल्ट आप देख सकते हैं काफ़ी हरी भरी हमारी धनिया हो चुकी है, काफ़ी खूबसूरत और एकदम ग्रीन जो है देख सकते हैं काफ़ी लाजवाब दिख रही है।
अब धनिया को आप खा सकते हैं। इस हालत में आप देख सकते हैं इनके पत्ते या जो इनके लीव्स है वो बनने लगे हैं। काफ़ी हरी भरी है और इनकी खुशबू तो दोस्तों अभी बहुत अच्छी बिखर रही है। इनके फ्रेगरेंसेस तो काफ़ी लाजवाब है अभी। तो अब दोस्तों इसकी ग्रोथ और भी फास्ट अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो एक फर्टिलाइज़र मैं आपको बताऊंगा। एक लिक्विड खाद अभी मैं बताने वाला हूं जो कि आप आ, बहुत ही ईजिली आप अपने घर पर बना सकते हैं। ये आ, जितने सारे वेजिटेबल विंटर में आप लगाते हैं उसका इस्तेमाल करेंगे इस खाद को तो बहुत ही लाजवाब रिजल्ट आपको मिलेगी दोस्तों। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत ही अच्छी रिजल्ट है दोस्तों, आप देख सकते हैं अभी दो चार दिन के बाद इसकी ग्रोथ और भी बढ़ जाएगी। और अब दोस्तों हम इस्तेमाल करने वाले हैं खाद, लिक्विड खाद। ये है सादे पानी दोस्तों, सादे पानी। और इस सादे पानी में यह है सरसों खली का पाउडर। इसे आप आसानी से मार्केट से ले सकते हैं, गार्डनिंग शॉप से, पशु चारे जहाँ मिलते हैं वहाँ से भी मिल जाती है। एक लीटर पानी में लगभग 15 से 20 ग्राम हम इसे दे सकते हैं। 20 ग्राम की मात्रा आप एक लीटर में आप इसे दे सकते हैं। और इस एक लीटर से दोस्तों मैक्सिमम 10 लीटर खाद बन सकती है। चलिए मैं आपको दिखाऊंगा आगे कि इस खाद को काफ़ी किस तरह से आपको इस्तेमाल करनी है। डायरेक्ट इस खाद को आपको इस्तेमाल नहीं करनी है क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ी होती है। अगर इस तरह से डायरेक्ट आप पौधे में देंगे तो आपके पौधे को नुकसान पहुंच सकती है, इसलिए इसका इस्तेमाल भी आपको ज़रूर जाननी चाहिए। अभी इसे दोस्तों पानी में हम इस तरह से देकर अच्छे से हिलाकर इसे हम दो दिनों के लिए छोड़ देंगे। दो दिनों के बाद ये खाद बन के तैयार होगी। ये सरसों खली पानी में डिजॉल्व होगी, इसलिए इस तरह से हिला के किसी भी चीज़ से हम इसे ढक के दो दिन छोड़ देंगे। बीच-बीच में आप इसे अच्छे से हिला दिया करें ताकि ये पानी में घुल जाए और दो दिन बाद हम इसका इस्तेमाल करेंगे। सरसों खली की जो लिक्विड है दोस्तों, आप हर तरह के पौधे में दे सकते हैं। और ये है दोस्तों दो दिन के बाद हम मिल रहे हैं सरसों खली जो हमने पानी में डाला था। और अब दोस्तों ये बन के बिल्कुल तैयार है। आप इसे चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे यूज करनी है। सबसे पहले अभी किसी बाल्टी में आप आठ से दस लीटर पानी लेनी है, सादे पानी, और वो आठ से दस लीटर पानी में इस एक लीटर खाद को हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अच्छे से इसे हमें ऊपर नीचे करनी है, मतलब मिक्स करनी है। और ये अब दोस्तों आठ से दस लीटर हमारी खाद बन जाएगी। और ये खाद दोस्तों काफ़ी पौधे के लिए बेनिफिशियल है, आप हर तरह के पौधे में दे सकते हैं, आ, चाहे वो वेजिटेबल हो, चाहे वो फ्रूट वाले पौधे हो, चाहे वो इंडोर पौधे में थोड़ी आपको कम देनी है। इंडोर वाले तो पौधे में इसे हमें बहुत ही बारीक देनी है, आ, थोड़ी समय के बाद देनी है। बाकी जितने भी फ्रूटिंग वाले हो, सब्जी वाले पौधे हो या फिर फ्लावर्स वाले पौधे हो, उनमें आप इसका इस्तेमाल आठ से दस दिन के अंतर पर कर सकते हैं और एक बहुत ही अच्छी रिजल्ट मिलती है दोस्तों। यकीनन आपको एक चौंका देने वाली रिजल्ट आपको मिलेगी। आ, इस तरह से हर एक गमले में लगभग पचास सॉरी पाँच सौ एम एल जो है एक गमले में आप दे सकते हैं, वो भी दस से बारह दिन के अंतर पर। अभी देख सकते हैं हर गमले में हमने लगभग एक मग्गा आ, हर पौधे में हमने दिया है, हर धनिया में, और इसकी रिजल्ट हम देखते हैं। आफ्टर थर्टी डे, तीस दिन के बाद की रिजल्ट दोस्तों, और आप देख सकते हैं बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही लाजवाब, ज़बरदस्त तरीके से हमारी धनिया की जो ग्रोथ निकल के आई है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। आप यकीन मानिए इनकी खुशबू, इनके फ्रेगरेंसेस काफ़ी लाजवाब है दोस्तों। आप देख सकते हैं काफ़ी इनके फ्रेगरेंसेस जो है, खुशबू है जो फैल रही है दोस्तों। अब इसे दोस्तों आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने किचन में। डे बाय डे आपका जितना इस्तेमाल हो अपने किचन में उसका इस तरह से कट करके, तोड़ करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो सब्जी हो, चाहे वो चटनी हो या फिर सैलेड हो। कई तरह से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल सबसे बड़ी फ़ायदा है, फ़ायदे जो है वो है दोस्तों, ये ऑर्गेनिकली हमने ग्रो करा है। इनकी खुशबू और इनकी जो स्वाद है, आपके सब्जी में आप डालें चाहे चटनी में डालें, बहुत ही लाजवाब इनकी स्वाद स्वाद जो है हमें मिलती है। हमारे सेहत के लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल मानी जाती है दोस्तों, क्योंकि अगर इसे ऑर्गेनिकली उगाया जाए तो फिर क्या कहने। तो आप ज़रूर इस तरह से उगाएं दोस्तों। सो आई होप यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद लगी होगी। पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कर दे दोस्तों। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पर आपको काफ़ी देखने को मिलेगी, जो कि बीज से लगने से लेकर पौधे बनने तक की, एवं कि इनमें फ्रूट कब तक लग जाते हैं, पूरी स्टेप बाय स्टेप आप हर वीडियो को देख सकते हैं। एक सिंपल तरीका से मैं बनाकर आपके साथ शेयर करता हूं ताकि आप भी गार्डनिंग करने में आपको मदद हो, थोड़ी बहुत जानकारी मिले। आपसे भी मैं कुछ बहुत सीखता हूँ, तो अपना इस एक्सपीरियंस जो है आपके साथ शेयर करता हूँ। आपके साथ जो भी बातें हैं, जो भी जानकारी है, आप भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। साथ ही दोस्तों इस वीडियो को आप किस शहर से देख रहे हैं ज़रूर लिखें, ताकि मैं देख सकूं, समझ सकूं कि हमारी वीडियो कहां तक देखते हैं। कुछ ऐसे फॉलोअर्स, कुछ ऐसे फ्रेंड्स हैं जो कि हमारे पाकिस्तान से भी देखते हैं और भी कई शहर से देखते हैं। तो आप अपना आ, किस शहर से आप देखते हैं आप ज़रूर मेंशन करें अपने कमेंट सेक्शन में।
और अभी इसकी ग्रोथ देखें दोस्तों, मैक्सिमम इनकी ग्रोथ एक फीट से भी अधिक हो चुकी है और हरियाली, इनकी खुशबू बहुत ही लाजवाब है। तो आप भी इस तरह से ग्रोथ कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी सवाल हो, कोई भी कमेंट्स हो तो आप ज़रूर लिखें, मैं आपको आंसर दिया करूँगा। ये देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, विंटर आ चुकी है, आप भी धनिया को उगा सकते हैं। इस तरह से बरसात के सीज़न में अगर आप यूज करेंगे, जब भी बारिश होगी तो सबसे बड़ी खासियत है कि इस गमले को आप अंदर कर सकते हैं, सीढ़ी वाले एरिया में आप इसे रख सकते हैं। उसके बाद जब धूप खिलती है उस समय आप इसे बाहर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं, इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं।